देखिए दोस्तों, अभी इस video में हम स्ट्रक्चर भी बनाना सीखेंगे और करेक्ट नाम भी लिखना सीखेंगे। यानी जो आपको दिया गया नाम है वो यदि गलत दिया गया है तो उसको करेक्ट कैसे करना ये भी हम सीखेंगे। बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे आप पहला अटैक कर दो अपना जो पेरेंट चैन है, यानी सब सबसे लंबी जो कार्बन की श्रृंखला उस पर कितना है पेंट। पेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों आपका पाँच कार्बन, तो पाँच कार्बन है जो बना दो। उसके बाद देखो इन पे जो नंबर लगा दो। नंबर लगाने के बाद दो पर कौन जुड़ा हुआ है आपका एथिल। एथिल क्या होता है दोस्तों, C H two C H three समूह होता है। उसके बाद करना क्या है आपको, कार्बन की चार संयोजकताएं पूरी कर देना है। ये आपका आ गया इसका स्ट्रक्चर। अब देखिए इस स्ट्रक्चर के आधार पे आपको नाम लिखना है। तो नाम देखिए यहाँ सबसे लंबी कार्बन की श्रृंखला को चुनना होता है। अब वापस से जो नामकरण के नियम उनको काम में लेना शुरू कर दो। तो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच, यानी आपकी सबसे लंबी इसमें कार्बन की श्रृंखला कौन सी है जिसमें छः कार्बन हैं। आसान है। तो छः कार्बन को क्या कहते हैं दोस्तों, हेक्स कहते हैं। और इसका प्रतिस्थापी कौन जुड़ा हुआ है यहाँ पे आपका मैथिल। तो नंबर दे दो, दो नंबर पे जुड़ा हुआ है या तीन नंबर, देखो तीन नंबर पे जुड़ा हुआ है तो तीन नंबर पे है तो इसको थ्री मैथिल। छह कार्बन को क्या कहते हैं, हेक्स। कार्बन कार्बन के बीच क्या है आपका सिंगल बॉन्ड है तो इसके पीछे एन जोड़ दो। देखिए एल्केन, एल्केन क्या होता है जिसमें कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। और इसका सफिक्स क्या आता है दोस्तों आपका एन आता है, ठीक है। और जब प्रतिस्थापी समूह जुड़ा हो तो इसके जगह केवल हम क्या लिखते हैं, ए एन लिखते हैं। जैसे C H three C H two O H, तो इसमें आपका नाम क्या होगा, दो कार्बन को क्या कहते हैं, एथ, तो ये एथेनॉल, यानी केवल एल सब का। देखिए दो नंबर बिल्कुल आसान है। पहला स्टेप सबसे जो मेन है उस पर अटैक करो। मेन क्या है यहाँ पे हेप्टेन, हेप्ट का मतलब क्या है सात कार्बन, तो सात कार्बन बनाओ, एक दो तीन चार पाँच छः सात। उसके बाद नंबर लगा दो, ठीक है। नंबर लगाने के बाद देखिए तीन नंबर पे कौन जुड़ा हुआ है आपका मैथिल। मैथिल का मतलब क्या होता है सी एच थ्री। पाँच पे कौन जुड़ा हुआ है एथिल। एथिल का मतलब क्या होता है C H two H five. उसके बाद कार्बन की जो संयोजकता है उनको पूरा कर दो।
कार्बन की संयोजकता कितनी होती है दोस्तों आपकी? चार। तो हाइड्रोजन से जोड़ने पर आपके पास कार्बन के चारों ओर क्या बननी चाहिए? चार बंध बनने चाहिए। ठीक है, अब क्या करना है, यह जो आपका दिया गया नाम है ये सही है या गलत, इसकी चेक करना है, क्योंकि यहाँ पे हमने पहले ही बात की कि हम इसका नाम करेक्ट करेंगे। तो ये दोस्तों नाम सही नहीं है। क्यों नहीं है सही? देखिए इस तरफ से नंबरिंग की है तो ये नाम आया है। अब देखिए इस तरफ से नंबरिंग करते हैं, इस तरफ से देखिए बढ़ते हैं तो तीन नंबर पे आपका एथिल आता है, इस तरफ से बढ़ते हैं तीन नंबर पे मैथिल आता है। अब ये रखना है या ये रखना है, ये डिपेंड करता है ऐसी कंडीशन में अल्फ़ाबेट के ऑर्डर पर। तो एथिल का पहले ई आता है, मैथिल का पहले एम आता है, तो अल्फ़ाबेट में ई पहले है तो इसीलिए ये नंबरिंग करेक्ट मानी जाएगी। यानी इसका नाम जो होगा, नया नाम, वो होगा आपका थ्री एथिल और फाइव मैथिल, बाकी जो आपका है हेप्टेन। ओके, तो इस प्रकार से है जो हमने अभी एक अच्छा प्रॉब्लम सोल्व किया। आपको ये video कैसा लगा नीचे कमेंट करके बता दो।